तो आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ एक psychological थ्रिलर horror movie को जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग है, जिसका नाम है The House Of Snails. यहाँ पर एक ऐसा ऑथर है जो कि एक गोस्ट टाउन के अंदर आता है, लेकिन वहाँ पर जो उसको पता चलता है उससे उसके खुद के ही रोंगटे खड़े हो जाते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मूवी काफ़ी पसंद आएगी। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की स्टार्टिंग होती है लेट सिक्सटीज़ में और हम देखते हैं एंटोनियो प्रीतो को जो कि अपनी कार से कहीं पर जा रहा था और उसे रास्ते में एक डॉग भी दिखाई देता है। वो उस डॉग को पानी देता है और उसको अपने साथ लेकर चल देता है, ये समझकर कि ये डॉग किसी ने छोड़ दिया होगा या फिर ये खो गया होगा। अब कुछ ही देर चलने के बाद में वो एक छोटे से रिमोट टाउन में पहुंच जाता है जिसका नाम होता है क्विंतानर, जो कि स्पेन की साउथ साइड में था और वो भी बिल्कुल माउंटेन्स के बीचों बीच। अब टाउन में पहुंचने पर उसको एक लड़की मिलती है जिसका नाम रोसिता होता है और वो उससे डॉग के बारे में पूछता है कि उसे रास्ते में एक डॉग मिला है, शायद यहाँ पर किसी का डॉग खो गया होगा। लेकिन वो उससे मजाक करने लगती है और उसकी बड़ी बहन सोल उसकी कार के पास आकर उसकी विंडो पर एक स्नेल को मसल देती है और वो वहां से चला जाता है। अब वो आगे जाता है जहां पर कुछ लोग बैठे हुए थे जिनसे वो उस डॉग के बारे में पूछता है और बात करता है कि तभी वहां पर उसको एक लेडी बैठी हुई मिलती है जिसकी आंखें डिसफिगर्ड थीं और वो बोलती है कि ये डॉग यहाँ पर किसी का भी नहीं है। और एंटोनियो उससे एक जगह के बारे में पूछता है जिसका वो एड्रेस बता देती है और ये भी बोलती है कि वही एक बिल्डिंग है जो कि रेंट पर लोग लेते हैं और यहाँ पर कोई भी वैसे नहीं आता, जिसको सुनकर एंटोनियो को थोड़ा सा अजीब फील होता है। खैर अब वो उस मैनर के पास में जाता है जो कि टाउन के आउटसाइड में था और यहाँ पर उसको Berta मिलती है जो कि रियल एस्टेट एजेंट होती है इस घर के लिए। और इस मैनर के बारे में उनका पहले भी डिस्कशन हो गया था कि वो उसको रेंट पर लेने वाला है। ये मैनर दो सेंचुरीज पुराना था और काफी बड़ा भी था। थोड़ा बहुत घूमते हुए एंटोनियो वहां पर बुक शेल्फ को देखता है और वॉल पर लगे हुए एनिमल हेड्स को देखता है, जिसके बारे में Berta बोलती है कि वो उनको हटवा देगी अगर एंटोनियो को उससे कोई दिक्कत है, जिस पर वो मना कर देता है कि सब कुछ ठीक है। अब उसे ये मैनर बहुत पसंद आता है और वो यहाँ पर रुकने के लिए एग्री भी हो जाता है। वो Berta के साथ एक महीने के लिए इस घर को रेंट करने का कॉन्ट्रैक्ट भी साइन कर लेता है और हमको पता चलता है कि वो एक बहुत ही बड़ा ऑथर है जिसकी किताब काफी फेमस होती है। अब वो लोग बातें करते करते घर के बाहर आ जाते हैं और Berta पूछती है कि इस टाउन के बारे में उसे कैसे पता चला, जिस पर वो बोलता है कि उसने एक एड देखी थी और फिर कॉल किया था क्योंकि वो अकेले और आइसोलेटेड रहना चाहता है। जिस पर Berta बोलती है कि फिर तो ये टाउन उसके लिए बेस्ट चॉइस है क्योंकि ये आइसोलेटेड है और इसके बारे में ज्यादा किसी को पता भी नहीं है। Berta के जाने के बाद में एंटोनियो अपनी कार से डॉग को लेने जाता है, लेकिन वो डॉग कार में नहीं था और वो उसको सब जगह ढूंढते हुए वुड्स में चला जाता है और यहाँ पर भी उसे डॉग नहीं मिलता। लेकिन उसको कुछ अजीब सी आवाजें आने लगती हैं, जैसे कि किसी एनिमल की आवाज जो कि बार्किंग या फिर हाउलिंग कर रहा था, जिससे कि वो थोड़ा सा डर जाता है और वहां से चला जाता है। वो टाउन में जाता है जहां से घर से उसे कुछ आवाजें आ रही थी और वो उन आवाजों को सुनने लगता है। तभी घर के अंदर एक कपल बात कर रहे होते हैं किसी चीज के बारे में कि उन्होंने उसको बंदी बना रखा है, और वो शोर मचा रहा है और ये सब बातें सुनकर हमको और एंटोनियो को ये समझ आता है कि ये किसी के बारे में बात कर रहे थे, शायद वो कोई पर्सन है या फिर कोई एनिमल है। अब उस घर से हस्बैंड कुछ सामान लेने के लिए कहीं चला जाता है और छुपते छुपाते एंटोनियो उसका पीछा करने लगता है। वो आदमी एक खाली जगह पर जाता है जहाँ पर एक शेड बना हुआ था और उस शेड के अंदर से एक जानवर जैसी अजीब सी आवाजें आ रही थी। अब वो आदमी उस शेड के अंदर जाता है और उसके अंदर जो कुछ भी था वो उसको डांटते हुए शांत रहने का बोलता है और उसके लिए खाना भी रख देता है और हम खाना उठाते हुए एक ह्यूमन हैंड को देख पाते हैं, विच मीन्स कि इसके अंदर कोई आदमी है या फिर कोई औरत भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पर आखिर है क्या, तो मूवी एंड होते होते हमको पता चली जाएगा। और ये सब चीजें छुपकर एंटोनियो देख रहा था और उस आदमी की आवाज को सुन रहा था। यानी कि टाउन में आए हुए एक दिन भी नहीं हुआ और यहाँ पर ढेर सारे राज एंटोनियो को देखने को मिल गए हैं। खैर घर आकर अब वो अपनी नोवेल राइटिंग का काम शुरू करता है और उसके पब्लिशर का उसको कॉल आता है, जिससे उसकी बहस हो जाती है और वो अपना फोन तोड़कर सोने चला जाता है। अब रात में हम घर के आसपास ढेर सारी हाउलिंग की आवाजों को सुन पाते हैं और ये आवाजें एंटोनियो को भी परेशान कर रही थी। अब अगले दिन मैनर के अंदर Berta फिर से आती है और उसकी कजन जुस्ता भी वहां पर आई थी, जो कि एक महीने एज अ मेड इस मैनर के अंदर काम करने वाली थी। एंटोनियो Berta को उन हाउलिंग साउंड के बारे में बताता है, जिस पर वो कहती है कि पहाड़ों में वुल्फ रहते हैं और वही यहाँ पर हाउल करते होंगे तो वो बिल्कुल भी डरे नहीं, क्योंकि वो टाउन में नहीं आते हैं। और जुस्ता बोलती है कि वुल्फ्स टाउन को प्रोटेक्ट करते हैं। अब बातों ही बातों में एंटोनियो Berta से उस शेड के बारे में बात करता है जो कि उसने रात में देखा था और उसके अंदर किसी एनिमल या फिर पर्सन की आवाज भी आ रही थी, जिस पर वो ये बोलती है कि इस बारे में उसको कोई भी आइडिया नहीं है। हालांकि उस शेड की बात आते ही हम उसके एक्सप्रेशंस में चेंज को महसूस कर पाते हैं। अब तभी वहां पर जुस्ता की बेटियां आ जाती हैं जिनके नाम रोसिता और सोल होते हैं और वो लोग एंटोनियो से बात करने लगती हैं कि आखिर उन्हें डॉग मिला या फिर नहीं, जिस पर वो ये बोलता है कि वो यहीं पर होगा और वो दोनों ये कहती हैं कि वो बातें बना रहा है और कोई भी डॉग वहां पर नहीं है और वो एक विमेरो है और वो वहां से चली जाती हैं। Berta बोलती है कि वो लड़कियों की बातों पर ज्यादा ध्यान ना दे और वो लोग यहाँ पर कुछ भी कहानियां पकड़कर इमेजिन करने लगती हैं, जिस पर वो ये बोलता है कि वो बच्चियों की बातों पर वैसे भी ध्यान नहीं देता है। खैर अगले सीन में वो टाइपिंग कर रहा होता है और उसके पास में वो दोनों बहनें आती हैं और बताती हैं कि उनको एक क्लोजेट से एक वुल्फ मास्क मिला है। एंटोनियो बिजी था तो वो उनको जाने का बोल देता है और वो लोग उससे फिर से कहती हैं कि वो सच में विमेरो है, जिस पर वो पूछ ही लेता है कि आखिर ये विमेरो होता क्या है और वो मॉन्स्टर बताकर वहां से हंसते हुए चली जाती हैं। खैर अगले सीन में वो अपना काम कर रहा था और उसे पास में लगे हुए वुल्फ हेड से कुछ आवाजें आती हैं जिसको वो चेक करता है, लेकिन वहां पर एक स्नेल था जिसको वो निकाल कर बाहर रख देता है। अब आपने यहाँ पर एक चीज नोटिस करी होगी कि इस मूवी का नाम भी स्नेल से रिलेटेड है और यहाँ पर स्नेल्स भी आ रहे हैं, तो इसका जो लिंक है वो मूवी के एंड में खुलता है।
अब रात को वो अपनी बुक की स्टोरी आगे टाइप करता है और हमको पता चलता है कि जो जो इस टाउन के अंदर हो रहा था और यहाँ पर जो उसके साथ में हुआ है, वो उसको स्टोरी के फॉर्म में लिखता जा रहा था। अब अगले दिन वो शेड के पास में खड़ा हुआ था और उसको देख रहा था। वो उस लेडी को भी देखता है जो उस आदमी की वाइफ है और इसी कपल को हमने उस रात बात करते हुए सुना था और वो लेडी शेड में खाना रखने आई थी। वो उस लेडी से पूछता है कि शेड में आखिर है क्या और उसे अंदर क्यों रखा हुआ है, लेकिन वो लेडी गुस्सा करके उसे वहाँ से भगा देती है। अब वो टाउन के अंदर घूमने लगता है और टाउन के अंदर मिड समर ईव की तैयारी चल रही थी, जो कि यहाँ का कल्चरल फेस्टिवल था। खैर, अब वो एक बार के अंदर जाता है जहाँ पर उसको वही कपल मिलता है जिनका नाम कार्मेलो और कार्मन था और वो उनसे उस शेड के बारे में पूछता है तो वो बताते हैं कि उस शेड के अंदर एस्तबान नाम का आदमी है, जो कि एक रेचड मैन है और उसको बचपन से ही बाँध कर रखा हुआ है, जिसको उसकी ही माँ ने बांधा था, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा वॉयलेंट है और एनिमल्स को मारकर खा जाता है। एंटोनियो बोलता है कि एस्तेबान को किसी ऐसी जगह पर ले जाना चाहिए जहाँ पर उसका इलाज हो सके, जिस पर कार्मन बोलती है कि उसका इलाज कहीं पर भी नहीं हो सकता और वो यहीं पर रहकर ही मरेगा और वो लोग चिल्ड्रन ऑफ़ कर्स हैं। अब एंटोनियो इससे आगे कुछ भी पूछ पाता, वो लोग बाहर को ही बंद कर देते हैं। अब वो वुड्स के अंदर जाता है और यहाँ पर उसको वही वुल्फ्स की अजीब सी डरावनी आवाज़ें सुनाई देती हैं, जिससे डर कर वो भागने लगता है और एक प्रीस्ट बेनितो से मिलता है। वो दोनों आपस में बात करने लगते हैं और थोड़ा हँसी मज़ाक करते हैं, जिससे एंटोनियो थोड़ा लाइट अप होता है और देखने से यहाँ पर ऐसा लगता है जैसे कि ये दोनों एक दूसरे को पहले से ही जानते हैं। अब वो लोग मैनर के अंदर आते हैं और बात करते हुए बेनितो टाउन के बारे में बताता है कि इस टाउन के लोग काफ़ी जल्दी डर जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा सुपरस्टिशियस भी हैं, जिस पर एंटोनियो विमेरो के बारे में पूछता है और बेनितो बोलता है कि इस मेंशन के अंदर ही पुराने टेनेंट्स बहुत रीडिंग करते थे तो उनके पास पक्का ऐसी कोई ना कोई किताब होगी जिसके अंदर विमेरो के बारे में जानकारी उसको मिल जाएगी और वो यहाँ का एक अर्बन लेजेंड भी है। रात को एंटोनियो बुक शेल्फ में वो बुक ढूँढने लगता है जिसके अंदर विमेरो के बारे में इंफॉर्मेशन होगी, लेकिन फ़िलहाल उसको वो किताब कहीं पर भी नहीं मिलती और वो नोटिस करता है कि वुल्फ हेड की जो आँखें हैं वो निकली हुई हैं, जो कि नीचे भी नहीं गिरी थी और वो जो वुल्फ होता है उसका हेड मूवमेंट करता है जिससे कि वो थोड़ा सा डर जाता है और वहीं गिर जाता है, जिसके बाद में उसे बेहोशी छा जाती है और उसे एक नाइटमेयर आता है जिसके अंदर कोई वुड्स में डरकर भाग रहा था और कुछ ही देर के बाद में उसको होश आता है तो रोड पर मिला हुआ डॉग घर पर वापस आ गया था, लेकिन वो खून में भीगा हुआ था और वो उसको नहला देता है। और इन सीन्स को भी याद रखना क्योंकि इनका सिग्निफिकेंस आने वाले टाइम में होने वाला है। अब अगले दिन उससे मिलने फिर से Berta आती है और वो दोनों बात करने लगते हैं। वो बताती है कि ये टाउन लास्ट टाउन है जो कि स्पेन की नेशनल रजिस्ट्री पर शो होता है और इसके अलावा ये किसी और मैप पर शो नहीं होता और इसलिए इसको गोस्ट टाउन माना जाता है और सबको लगता है कि ये एग्जिस्ट ही नहीं करता। वो आगे ये भी बोलती है कि उसने झूठ बोला था उस शेड के बारे में, उसको पता है कि उस शेड के अंदर एस्टेबान है और बचपन में वो बहुत ही वॉयलेंट था और एनिमल्स को मारकर खा जाया करता था, इसलिए उसको वहाँ पर बंधक बनाकर रखा गया है और कार्मेलो उसका कजन है और सबको लगता है कि वही विमेरो है।
Berta के जाने के बाद में एंटोनियो को डॉग दिखाई देता है और वो उसके साथ रिवर साइड पर चला जाता है, जहाँ पर बेनितो फिशिंग कर रहा था। वो उसके पास जाता है और बात करने लगता है और बोलता है कि उसे कुछ आवाजें सुनाई देती हैं और चीजें अपनी जगह से हटकर कहीं और मिलती है, जिस पर फादर ये बोलते हैं कि वो इन सब चीजों के बारे में ज्यादा ना सोचे और फेस्टिवल में जाए उस लड़की मार्ता के साथ में, जिस पर एंटोनियो बोलता है कि उसका नाम मार्ता नहीं बल्कि बेर्ता है और मार्था तो उसकी माँ का नाम था। फादर आगे बोलते हैं कि एंटोनियो ज्यादा परेशान ना हो और वो कभी भी फादर के पास चैपल में आ सकता है और वो चैपल को अपना ही घर समझे, जिसका रीजन हमको थोड़ी देर में पता चलेगा क्योंकि असली पत्ते काफी खतरनाक हैं। अब मैनर में आकर वो यही सब चीजों को देख रहा होता है, अपनी कहानी के लिए टाइप भी करने लगता है और जुस्ता को आज की छुट्टी दे देता है क्योंकि आज मिड समर ईव का फेस्टिवल सेलिब्रेशन था। अब जब रात को वो नहा रहा होता है तो उसे बाथ टब में पानी के अंदर हलचल दिखाई देती है, साथ ही साथ घर के अंदर से अजीब सी आवाजें सुनाई देने लगती हैं और जब वो दूसरे रूम में जाकर चेक करता है तो उसे वुल्फ हेड की आंखें रखी हुई मिलती हैं। अब अगले सीन में वो फेस्टिवल में जाता है जहां पर बेर्ता से उसकी थोड़ी बहुत बात होती है और कार्मेलो और कुछ लोग उसके साथ में मजाक करने लगते हैं और बेर्ता उसे वहां से लेकर चली जाती है। वो दोनों अब जंगल में बैठे हुए थे और यहाँ पर बात करते हुए वो बेर्ता से विमेरो के बारे में पूछता है तो वो बताती है कि विमेरो असल में एक मॉन्स्टर है जो कि कई सालों बाद टाउन में आता है, लेकिन टाउन में आने के साथ साथ वो वहां की औरतों को भी मार डालता है। लोगों का ये भी कहना और मानना है कि मिड समर ईव को ही वो रीइंकार्नेट होता है किसी एनिमल या फिर किसी पर्सन के रूप में और अपनी किलिंग्स को करता है। और बहुत समय पहले यहाँ की कुछ फैमिलीज ने उससे लड़कर उसको भगा दिया था। जाते जाते उसने उन फैमिलीज को कर्ज दिया कि उनकी आने वाली पीढ़ियों में कुछ ना कुछ कमी होगी और वो डिफॉर्म्ड पैदा होंगे, और ऐसा होता भी है आज उन फैमिलीज के डिसेंडेंट्स के साथ में, क्योंकि वो डिफॉर्म्ड ही पैदा होते हैं और एस्तबान उन्हीं में से एक है। वहां पर अब कुछ लेडीज को हम देखते हैं जो कि विमेरो के लिए मीट और फूड एज एन ऑफरिंग्स लेकर आई थी, क्योंकि उनका ये मानना था कि वो इससे कभी वापस नहीं आएगा, लेकिन डर सबको है कि कभी भी विमेरो वापस आ सकता है। वो दोनों अब एक दूसरे की तरफ आकर्षित फील करते हैं और किस करने लगते हैं, लेकिन हम देख पाते हैं कि बेर्ता की बॉडी के ऊपर भी कुछ डिफॉर्म्ड मार्क्स हैं और वो इंटीमेट होने से खुद को रोक लेती है। खैर अब आगे वुड्स में हम देखते हैं वो शेड को जहां से एस्तबान आजाद हो गया था। इधर अब वो दोनों ही घर जाने लगते हैं और एंटोनियो बेर्ता को उसके घर छोड़ने चला जाता है जहां पर उसे रोसिता मिलती है और वो उसे एक ड्राइंग देती है जिसमें उसने विमेरो बनाया हुआ था और वो उस ड्राइंग को लेकर वहां से चला जाता है। अब घर पर आकर वो बुक शेल्फ को देखता है जहां पर उसको एक बैग मिलता है और उसके अंदर विमेरो के बारे में लिखा हुआ था कि विमेरो अपनी भूख की वजह से बार बार टाउन में किलिंग्स करने आता है और वो तब तक नहीं रुकता जब तक या तो वो खुद ना रुक जाए या फिर किसी से डर ना जाए, और वो टाउन से भागकर पानी में शेल्टर ले लेता है। अब रात में सोने के बाद में उसे वही नाइटमेयर आता है जिसमें वो वुड्स में किसी को भागते हुए देखता है और अगले दिन जब वो जागता है तो उसके पास में बेर्ता आती है और बताती है कि जुस्ता की बेटी सोल को किसी ने जान से मार दिया है। जी हाँ, सोल को किसी ने जान से मार दिया था।
और साथ ही साथ वो ये भी बताती है कि उसकी कटी फटी हुई बॉडी रिवर साइड रोड पर मिली है। एंटोनियो ये सुनकर शॉक्ड हो जाता है और Berta को संभालता है। अब उसके जाने के बाद में वो काफी ज्यादा परेशान था और शराब देखता है जो कि खत्म हो गई थी, तो वो टाउन में शराब लेने के लिए चला जाता है। अब उसको रास्ते में सार्जेंट मॉरी मिलते हैं जो कि सोल के मर्डर केस के सिलसिले में टाउन में आए हुए थे। वो उससे बात करते हैं और बताते हैं कि सोल की बॉडी को ऐसा चीरा फाड़ा गया है जैसे कि किसी जानवर ने यह काम किया हो, जिसको एंटोनियो सुन भी नहीं पाता क्योंकि उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए गए थे। मॉरी आगे बोलते हैं कि उन्होंने टाउन में एक टेम्परेरी हेडक्वार्टर्स बनाया है क्योंकि यह टाउन छोटा सा है और यहाँ पर पुलिस तक नहीं है और वो एक हफ्ते तक टाउन में रुकने वाले हैं इन्वेस्टिगेशन के लिए और वो एंटोनियो से भी पूछताछ करेंगे जिस पर वो एग्री हो जाता है। अब वो बार में जाता है जहां पर वो कार्मेलो से बोलता है कि उसको लगता है कि एस्तबान अपनी शेड से भाग गया है और खुला घूम रहा है और उसने ही सोल को मारा है। ये सुनकर उसे गुस्सा आ जाता है और वो एंटोनियो को पंच करके वहां से भगा देता है। अब एंटोनियो शेड देखने जाता है जो कि खाली था और वो समझ जाता है कि ये काम एस्तेबान का ही है। वो अब पुलिस हेडक्वार्टर्स जाता है मॉरी को उसके बारे में बताने के लिए, लेकिन अभी वो वहां पर नहीं थे और रिपोर्टिंग ऑफिसर नेक्स्ट मॉर्निंग उसको आने के लिए बोलते हैं। घर जाते वक्त उसे फिर से वही हाउलिंग आवाज सुनाई देती है, लेकिन यहाँ पर वो नशे और गुस्से में था तो वो चिल्लाकर बोलता है कि वहां पर जो कोई भी है वो बाहर आए क्योंकि वो उससे नहीं डरता। और घर आकर वो अपनी नोवेल की स्टोरी आगे बढ़ाने लगता है। अगले दिन वो मॉरी से मिलता है और उसको एस्तबान के बारे में बताता है और मॉरी एस्तबान के लिए सर्च शुरू कर देते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं कि कार्मेलो कुछ लोगों के साथ वुड्स में एस्तबान को ढूंढने जाता है और दूसरी ओर परेशान एंटोनियो चैपल जाता है फादर बेनितो से मिलने। वो फादर से बात करता है और उसको अपने नाइटमेयर्स के बारे में बताता है कि वो हमेशा किसी को भागते हुए देखता है जो कि उसके घर के बाहर आकर रुक जाता है। तभी फादर उसको ये बोलते हैं कि उसे जो कुछ भी अपने सबकॉन्शियस माइंड में या फिर अपने ड्रीम्स में दिखाई देता है वो गॉड भी हो सकते हैं, खुद एंटोनियो भी हो सकता है और कोई भी हो सकता है, क्योंकि एट द एंड सब एक ही है। और वो उसे अंदर आने को कहे, उससे सवाल करे जो कि करना इतना कठिन नहीं होगा जितना कि लगता है, और ऐसे वो अपने अंदर की चीजों को ठीक कर सकता है। बेसिकली यहाँ पर वो अपने ड्रीम्स को फेस करने के लिए कह रहा था। फादर अब उससे उसके डॉग का नाम पूछता है, लेकिन उसने अभी डॉग का नाम नहीं रखा था और फादर उसे जेरेमाया का कोट सुनाते हैं। वो उसे वहीं क्लोजेट में रखी हुई एक गन भी दिखाते हैं कि अगर उसे कभी भी जरूरत पड़े तो वो यहाँ से इस गन को लेकर यूज कर सकता है। अब अगले सीन में हम उन लोगों को एस्तबान को ढूंढते हुए देखते हैं और एस्तबान अपनी माँ के घर पर चला जाता है जहां पर उसकी माँ उस पर गुस्सा करती है कि उसने किसी की जान ले ली है, लेकिन वो उनको ही जान से मार देता है और उनका दिल निकाल कर खाने लगता है। लेकिन तभी वहां पर कुछ लोग आ जाते हैं जो कि उसे ही ढूंढ रहे थे और वो उसको शूट करके जान से मार देते हैं। अब रात को घर पर एंटोनियो देखता है कि वॉल क्लॉक एक टाइम पर आकर रुक जाती है और वो अक्सर इसी टाइम पर आकर रुक जाया करती थी।
वो उस वुल्फ हेड को भी देखता है जिससे उसे वही हाउलिंग की आवाज सुनाई देती थी और वो गुस्से में उस हेड में पेंसिल्स को स्टैब कर देता है और उसके ऊपर ग्लास को भी तोड़ देता है, जिसके बाद में वो सो जाता है। लेकिन उसको अभी भी वही सेम नाइटमेयर्स आने लगते हैं। अब अगले दिन जुस्ता घर पर आती है और रोसिता भी उसके साथ में थी और वो एंटोनियो की नोवेल के पेजेस को पढ़कर बोलती है कि वो ये सब झूठ लिख रहा है और सोल को विमेरो नहीं मारा है, एस्तेबान ने नहीं, और एक कर्स चाइल्ड विमेरो नहीं हो सकता। और एंटोनियो पहले से ही परेशान था तो वो उसको वहां से भगा देता है। बेसिकली यहाँ पर उनका ये कहना था कि कर्स तो विमेरो ने ही दिया था, तो एक कर्स चाइल्ड विमेरो कैसे हो सकता है, यानी कि एस्तेबान ने ऐसा नहीं किया है, ऐसा उनका मानना था। खैर अगले दिन एस्तेबान और उसकी मदर का फ्यूनरल होता है और एंटोनियो भी वो देखने जाता है, जहां पर उसकी मुलाकात मॉरी से होती है। वो बताते हैं कि अब टाउन के अंदर किलिंग्स रुक जाएंगी क्योंकि किलर तो मारा जा चुका है। जिसके बाद में एंटोनियो घर पर होता है और उससे मिलने Berta आती है और वो खुद को दिखाती है कि उसकी बॉडी भी थोड़ी सी डिफॉर्म्ड है, लेकिन एंटोनियो को इससे कोई भी दिक्कत नहीं थी और वो दोनों इंटीमेट होने लगते हैं। अब कुछ ही देर के बाद में वो डॉग जो होता है वो रूम के बाहर आकर खड़ा होकर भौंकने लगता है और वो उसे भगाता है, लेकिन लेकिन शॉकिंगली Berta को वो डॉग नहीं दिखाई दे रहा था। जी हाँ, और सिर्फ एंटोनियो ही उस डॉग को सुन पा रहा था और देख पा रहा था, जो कि काफी शॉकिंग था। अब वो उस डॉग के पीछे जाता है और वो डॉग उसे एक बैग दिखाता है जिसके अंदर एक पेपर कटिंग होती है और इसके अंदर एक न्यूज थी एक आदमी की जो कि एक लैटिन अमेरिकन था और क्विंटाना टाउन में उसने अपनी वाइफ और दो बच्चियों को जान से मार दिया था पागल होकर, और खुद भी रिवर में जंप करके सुसाइड कर लिया। और उसके बेटे को इस ट्रॉमा से बचाने की उम्मीद में एक ऑर्फनेज में उसको भेज दिया गया था। और दोस्तों अब यहाँ पर खुलते हैं इस मूवी के असली पत्ते। ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि एंटोनियो था। जी हाँ, और उसका फादर भी कोई और नहीं बल्कि बेनितो था। यानी कि ये डॉग जो उसको दिखाई दिया करता था ये उसके बचपन का डॉग था और बचपन में वो इसी टाउन में रहा करता था, तो उसकी Berta और जुस्ता से फ्रेंडशिप भी थी और Berta उसे गिफ्ट में स्नेल्स दिया करती थी और यही रीजन था कि उसको स्नेल्स दिखाई दिया करते थे, जिनका यही सिग्निफिकेंस है कि वो इसी टाउन से बिलोंग करता है। अब ये सब पढ़कर एंटोनियो परेशान हो जाता है और चैपल जाता है, जहां पर जाकर दूसरी शॉकिंग चीज रिवील होती है कि ये चैपल बिल्कुल अबैंडन्ड था और क्लोजेट के अंदर वो ये देखता है कि उसकी ही खून से भीगी हुई शर्ट रखी हुई थी। और तभी हम फ्लैशबैक देखते हैं कि एंटोनियो ने ही एस्तेबान को शेड से खोलकर उसको आजाद कर दिया था। जी हाँ, और उसने ही रिवर साइड रोड पर सोल को जान से मारा था। यानी कि ये जो अर्बन लेजेंड था वो कुछ और नहीं बल्कि उसके पिता और ये खुद था। यानी कि ये जो मॉन्स्टर बाहर से आया करता था और रिवर की साइड चला जाया करता था, ये कुछ और नहीं बल्कि यही बाप बेटे थे। और सबसे बड़ी बात ये थी कि उसको ये सारी बातें पता ही नहीं थी कि वो कर क्या रहा है। उसके सबकॉन्शियस माइंड में उसने फादर की बातें उसने सुनी थी जो कि रियल नहीं थी, और अपने फादर की तरह एंटोनियो खुद किसी तरह के पागलपन में ये सब कर रहा था और ये सब कुछ करके वो भूल जाया करता था और डॉग के ऊपर लगे हुए ब्लड को साफ करना और ये सारी चीजें वो खुद के साथ किया करता था, तभी तो उसको कुछ भी याद नहीं रहा करता था।
अब तभी वहां पर रोसिता आ जाती है और सब कुछ देख लेती है और समझ जाती है कि एंटोनियो ने ही सोल को मारा है और वो वहां से भागकर अपने घर चली जाती है अपनी माँ को सच्चाई बताने। एंटोनियो परेशान हो जाता है और मैनर वापस जाता है तो उसे घर के अंदर खून मिलता है और अपने बचपन के रूप को वो देखता है जो कि एक रूम की तरफ इशारा करता है और इस रूम के अंदर ही उसके फादर ने अपनी वाइफ को मारा था। और आज एंटोनियो ने एक शॉकिंग चीज भी करी थी कि उसने Berta को मारकर उसी रूम में डाल दिया था। जी हाँ, अब एंटोनियो ये देखकर बहुत ही ज्यादा परेशान हो जाता है और सब जगह आग लगाने के लिए फ्यूल को डालने लगता है। लेकिन तभी वहां पर जुस्ता और रोसिता आ जाती हैं, एज रोसिता ने जुस्ता को सारा सच बता दिया था। जुस्ता रोसिता को भागकर टाउन में सबको ये सच्चाई बताने का बोलती है और एंटोनिया जुस्ता के पास आकर उसको समझाता है कि ये सब उसने नहीं किया है, लेकिन जुस्ता उससे बचते हुए उसके हाथ पर एक से एक बड़ा सा कट लगा देती है और वो जुस्ता पर अटैक करके उसको भी जान से मार देता है और उसकी भी डेड बॉडी पर वो फ्यूल डालकर पूरे मैनर को आग लगा देता है। अब वो वुड्स के अंदर रोसिता को पकड़ने जाता है और रोसिता उसे ट्रिक करके खाई से नीचे पानी में गिरा देती है, लेकिन वो खुद भी नीचे गिर जाती है। अब पानी के अंदर हम एंटोनियो को देखते हैं जो कि बाहर आता है और सीन और जगह चेंज हो जाती है और वो अपने पूल में था। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस अटेंड करता है उसे रिसेंटली अपनी नोवेल के लिए अवार्ड मिल रहा था और जो कहानी अब तक हम देख रहे थे वो उसकी नोवेल की ही कहानी थी जिसका नाम है The House Of Snails, जो कि इस मूवी का भी टाइटल है। वो प्रेस के सवालों का जवाब देते हुए ये बोलता है कि ये सब fiction है, लेकिन हम उसके हाथ पर शॉकिंगली एक बड़ा सा कट देख पाते हैं जो कि उसको जुस्ता ने दिया था। यानी कि ये सारी की सारी कहानी बिल्कुल सच थी और ये कोई fiction नहीं था। बेसिकली ये एक साइकोपैथ था जो कि अपने फायदे के लिए बाहर से ऐसे शहरों में आया करता था, छोटे छोटे टाउन्स के अंदर आया करता था, जहां पर वो अपनी कहानी रियल तरह से बनाया करता। साथ ही साथ वो प्रेस को ये भी बताता है कि उसने एक legend red shark of Barbe के बारे में सुना है जो कि कोस्टल टाउन में है और उसकी अगली कहानी वही हो सकती है। मूवी के ending सीन में हम उसे अपनी नई नोवेल के सफर पर जाते हुए देखते हैं और उसे रास्ते में एक दूसरा डॉग मिलता है जो कि असल में वहां पर नहीं था और बूम, इसी के साथ में ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो यहाँ पर हम एक पागल ऑथर को देख पाते हैं जो कि कहानियां लिखता है और शायद ये कहानियां बनाने के लिए वो स्टोरी और सिनेरियोज को खुद ही तैयार करता है। और जो क्विंटाना टाउन में हुआ था वो सच था और सब कुछ उसने ही किया था, लेकिन वो हमेशा ही ऐसे करता आता है और वो टाउन्स को चुनता था जिसके बारे में किसी को भी पता नहीं होता और जो वहां के लोग होते हैं वो बाहरी दुनिया से कटे हुए थे। साथ ही साथ उस टाइम पर टेक्नोलॉजी भी इतनी एडवांस नहीं थी, तो इन लोगों को हर चीज की खबर हो और चीजें आसानी से बाहर आ जाए ऐसा नहीं हो सकता। और सबसे बड़ी डिटेल यहाँ पर ये थी कि जब Berta उसको ये बताती है कि ये जो टाउन है वो बिल्कुल भी किसी और मैप पे नहीं है, यानी कि एक तरह का गोस्ट टाउन है। तो जानबूझकर ये ऑथर जो है या फिर ये मैडमैन साइकोपैथ जो है वो अपनी कहानी की इंस्पिरेशन बिल्कुल रियल लाइफ से लिया करता था।
अब तक मुझको ये लग रहा था कि ये सारी कहानी वो बस ऐसे ही बना रहा है और सारी चीज़ें उसकी कहानी में है, लेकिन जब उसके हाथ पर वो कट दिखाई देता है उससे हमको रियलाइज हो जाता है कि ये सारी चीज़ें बिल्कुल रियल में हुई थी। अब यहाँ पर ढेर सारी चीज़ों के बारे में बात करी गई है, जैसे कि शेप शिफ्टर्स, वुल्फ्स एटसेट्रा। सबसे बड़ी बात यह है कि इस टाउन के अंदर कोई भी डॉक्टर, पुलिस या फिर ये सब चीज़ें अवेलेबल नहीं थी। तो वहां पर ही जो कर्स था ना, वो कर्स नहीं बल्कि कोई जेनेटिक डिसऑर्डर या फिर कोई बीमारी हो सकती है जिसका इलाज ये लोग करवा ही नहीं रहे थे। तो यहाँ पर इस चीज़ के बारे में बताया गया है कि इस तरह के टाउन्स के अंदर छोटे छोटे टाउन्स, विलेजेस में बहुत सारी फैसिलिटीज अवेलेबल नहीं होती हैं, तो हर चीज़ वहां पर लोगों को भूत प्रेत लगने लगती है। और एक और डिटेल की जो एंटोनियो के फादर का गोस्ट वहां पर था, वो ये भी बोलता है कि इस टाउन के जो लोग हैं वो बहुत ही ज़्यादा सुपरस्टिशियस हैं। तो ये भी एक डिटेल है जहां पर यह बताया जाता है कि वहां पर कोई भी फैसिलिटी नहीं थी। और थ्रू आउट द मूवी जिस अर्बन लेजेंड के बारे में बात हो रही थी कि वो बाहर से आकर औरतों को मार डालता है, वो कोई और नहीं बल्कि एंटोनियो खुद था। और शायद से ये सेम चीज उसके फादर भी किया करते थे। और ये जो साइकोपैथ वाले ट्रेट्स थे ना, ये उसको उसके फादर से ही मिले थे। बाकी ये मूवी जो है ना, ये स्लो बर्न है, लेकिन इसको देखने में काफी मजा आता है। अगर आप इस टाइप की मूवीज को एंजॉय करते हैं तो श्योरली आप इसको जरूर देख सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।